दोस्तों मोटोरोला कंपनी ने अपनी moto सीरीज में एक और 4G smartphone को लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम है Moto G24 Power, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे और देखेंगे कैसा है ये स्मार्टफोन आपके लिए। शुरुआत प्राइस से करते हैं। दोस्तों, जब ये लॉन्च हुआ था थोड़ा प्राइस ऊपर था, लेकिन अभी इसका प्राइस ड्रॉप हो गया है। दो वेरिएंट में मिलेगा आपको ये smartphone, four G B one twenty eight G B variant आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का और eight G B one twenty eight G B variant मिलेगा नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का। अगर आप बैंक ऑफर यूज करते हो तो और भी डिस्काउंट आपको इसके साथ मिल जाएगा। बॉक्स पैकिंग को देखें तो नॉर्मल सी पैकिंग है दोस्तों। आगे मॉडल नेम मोटोरोला कंपनी का नाम यहाँ पर मेंशन है और बैक साइड में मोबाइल का डिजाइन आपको दिखेगा। 50 मेगापिक्सल का कैमरा इसमें मिल रहा है दोस्तों और 6000 थाउजेंड एमएएच की बैटरी इसमें दी गई है। अब इसके एसेसरीज को देखें तो ये एक चार्जर अडेप्टर मिलता है दोस्तों, इसमें ब्लैक कलर का जो है 33 वॉट का, ये मोबाइल को काफी फास्ट चार्ज करेगा। और जो यूएसबी केबल है ब्लैक कलर की type A to type C है। फोन को सेफ्टी देने के लिए एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट टीपीयू केस मिल जाता है, बहुत ही सॉफ्ट है। आते हैं डायरेक्ट स्मार्टफोन पर। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन का फ्रंट साइड का लुक, यहाँ पर इस स्टिकर को हम रिमूव कर लेते हैं और ये देखिए दोस्तों स्मार्टफोन का फ्रंट लुक निकल के आ गया। पंच होल डिस्प्ले आपको इसमें मिल रही है। इसकी ब्राइटनेस को हमने ऑलरेडी फुल करके रखा हुआ है। 450 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस इस स्मार्टफोन में मिलती है। हालांकि मेरे हिसाब से तो थोड़ी ब्राइटनेस इसकी कम है, कलर्स अच्छे हैं लेकिन ब्राइटनेस भी थोड़ी बढ़ा देनी चाहिए थी। इसके अलावा एज और बेजल्स थोड़े मोटे मोटे लगे मुझे, ऊपर हो चाहे कॉर्नर हो या नीचे, चिन्ह तो हमेशा हर फोन की मोटी ही रहती है, कम कर देना चाहिए कंपनियों को, अब बेजललेस बनाने चाहिए पूरे स्मार्टफोन। बाकी बैक पैनल में प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है, फ्लैट है बैक पैनल, सेंटर से कॉर्नर कर्वी है दोस्तों, सेंटर में moto का लोगो और कैमरा मॉड्यूल। फ्रेम काफी बढ़िया लग रहा है, हल्का सा उठा हुआ है। लेंस यहाँ पर आप देख सकते हैं दो कैमरा मिल रहे हैं, जिसमें 50 मेगापिक्सल का तो मेन जिसमें 50 मेगापिक्सल का तो मेन प्राइमरी कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर कैमरा दिया गया है विद एलईडी फ्लैश लाइट। और लेंस के बॉर्डर आपको लेंस पर प्रोटेक्ट बॉर्डर भी मिल जाते हैं, जिससे स्क्रैचेस कम आने के चांस रहते हैं। हालांकि कवर फिर भी लगा के रखना। कॉर्नर चारों तरफ से राउंडेड, साइड पैनल है बिल्कुल फ्लैट, राइट साइड में पावर ऑन की, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स, यहीं पर फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलेगा आपको। और ऊपर की साइड डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट इस स्मार्टफोन में दिया गया है और 3.5 mm का ऑडियो जैक भी ऊपर की साइड ही मिलता है। लेफ्ट साइड में मिलती है सिम ट्रे, जहां दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ लगा सकते हैं और बॉटम में प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर्स दिए गए हैं। अब यहाँ पर हम डिस्प्ले पे आते हैं दोस्तों, तो 6.56 इंच की H D plus I P S L C D मिलती है, जिसका aspect ratio twenty to nine, screen resolution seven twenty into sixteen twelve pixel, pixel density two sixty nine P P I की दी गई है। और स्क्रॉल अप करते ही सारे एप्लीकेशन आपको नजर आएंगे। क्लीन यूआई मिलता है, कोई फालतू ब्लोटवेयर एप्लीकेशन, गेम्स और प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन नहीं दिए गए हैं, सारे के सारे यूजफुल एप्लीकेशन ही मिलते हैं। टच बहुत स्मूथ है दोस्तों, इसमें आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। 163.49 मिलीमीटर इसकी हाइट है, 74.53 मिलीमीटर की विड्थ और 8.99 mm की थिकनेस। मोबाइल काफ़ी भारी है, 197 ग्राम का है, क्योंकि इसके अंदर 5000 नहीं बल्कि 6000 mAh की बैटरी लगी हुई है। ये आपको दो कलर वेरिएंट में मिलेगा, ग्लेसर ब्लू कलर और इंक ब्लू कलर। दोस्तों जो भी कलर वेरिएंट आपको पसंद आए आप परचेज कर सकते हैं। मोबाइल स्प्लैश प्रूफ है, I P fifty to की रेटिंग मिली हुई है, डस्ट प्रूफ है दोस्तों। एंड्रॉइड 14 आपको इसमें दिया जा रहा है दोस्तों और इसमें टू गीगाहर्ट्ज का octa core processor, MediaTek Helio G eighty five का चिपसेट, ट्वेल्व एन एम का फैब्रिकेशन, माली जी फिफ्टी टू के graphic, four G B RAM L P D D R four X की, वर्चुअल रैम का काफी सपोर्ट मिल जाता है, one twenty eight G B का स्टोरेज, एक्सपेंडेबल मेमोरी को वन टेराबाइट तक आप बढ़ा सकते हैं और storage type E M M C five point one का दिया गया है। अब यहाँ पर हम एक नजर कैमरा पे डालते हैं दोस्तों, 50 मेगापिक्सल का कैमरा है दोस्तों, कलर्स बहुत बढ़िया लग रहे हैं कैमरा में। ओनली फोर एक्स तक का जूम सपोर्ट इसके कैमरा में मिलता है। पोर्ट्रेट मोड में पोर्ट्रेट मोड में इस पर फोटो ले सकते हैं, प्रो मोड दिया गया है। साथ ही मोड सेटिंग में देखें पैनोरमा, टाइम लैप्स और नाइट विजन का ऑप्शन मिल जाता है। स्लो मोशन में वीडियो शूट करते हो तो वो भी इसमें आपको मिल जाएगा। टेन एटी पी में thirty F P S, seven twenty P में थर्टी एफ पी एस यानी कि फुल एच डी में आप इससे वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। फ्रंट कैमरा सिक्सटीन मेगापिक्सल का है दोस्तों। यहाँ पर बढ़िया काम किया है कंपनी ने कि यहाँ पर सेल्फी कैमरा जो है वो काफ़ी बढ़िया दिया है और सेल्फी कैमरा में कलर्स भी आपको बहुत बढ़िया मिल जाते हैं। जूम सपोर्ट तो नहीं मिलता, लेकिन पर्सनली प्राइस के हिसाब से साढ़े आठ हज़ार रुपये में सिक्सटीन मेगापिक्सल का एक अच्छा कैमरा मिल जाता है। यहाँ पर आप क्लैरिटी देख सकते हैं इसके सेल्फी कैमरा से। ओवरऑल देखा जाए तो प्राइस के हिसाब से स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया है, लेकिन प्रोसेसर थोड़ा सा बढ़ा के दे देना चाहिए था क्योंकि मीडियाटेक हीलियो जी एटी फाइव काफ़ी ओल्ड प्रोसेसर हो चुका है दोस्तों। सात आठ हज़ार रुपये की रेंज के स्मार्टफोन में भी ये प्रोसेसर आपको मिल जाता है। हल्की फुल्की गेमिंग इस फ़ोन के साथ आप कर सकते हैं। अगर आप बीजीएमआई, फ्री फायर जैसे गेम भी खेलते हो, लॉन्ग टाइम खेलते हो तब तो ठीक नहीं है, लेकिन अगर थोड़ा बहुत गेमिंग करनी हो तो बढ़िया स्मार्टफोन है, आप कर सकते हो। Long time video, long time gaming करने पर फ़ोन हीट हो जाता है और लैग इशू भी आ जाते हैं। बाकी तो नॉर्मल यूज़ के लिए बहुत बढ़िया स्मार्टफोन है। WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Google Pay, PhonePe, Paytm जैसी एप्लीकेशन आप इस पर आराम से चला सकते हो। मल्टीटास्किंग इस पर कर सकते हो। हमारे पेरेंट्स के लिए ये स्मार्टफोन बढ़िया है। ऊपर से अगर आप स्टूडेंट हो, ऑनलाइन क्लासेस के लिए भी ये स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया रहेगा आपके लिए। बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है दोस्तों। बताइए ये Moto G24 Power आपको कैसा लगा, क्या आप इसे परचेस करना चाहोगे? फ्लिपकार्ट पर ये स्मार्टफोन अवेलेबल है और बैंक ऑफर यूज करने पर आपको ये स्मार्टफोन आठ हजार रुपये में तक मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे एक नया स्मार्टफोन परचेस करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।